डॉक्टर VidyadharJadahv, इनका सवाल ऐसा है कि क्या गाडगे महाराज भगवान को मानते थे या नहीं मानते थे? अब इस सवाल का जवाब देना तो बड़ा कठिन है। यही सवाल उठाया जा सकता है, क्या स्वामी विवेकानंद भगवान को मानते थे या नहीं मानते थे? शरद जोशी मेरे बहुत अच्छे मित्र हैं, शेतकरी आंदोलन वाले शरद जोशी जी की मैं बात कर रहा हूं। हालांकि मुझसे बड़े थे, मेरे काफ़ी साथी उनके साथ में शेतकरी आंदोलन में काम करते थे, लेकिन मेरी और उनकी पहली पहचान हुई थी बेलगांव जेल में। वो जब थे, मैं किर्लोस्कर प्रेस में मनोहर का काम कर रहा था, मुलाकात लेने के लिए गया था पत्रकार इस रिश्ते से, तब से हमारी अच्छी, काफ़ी अच्छी दोस्ती बनी। जब मैंने मूवमेंट शुरू की तो वो मुझसे बार-बार कहते थे कि महात्मा गांधी भी भगवान को नहीं मानते थे, और मुझसे पूछते थे कि मुझे एक प्रसंग बताओ कि भारत में आने के बाद में गांधी जी किसी मंदिर में गए, माथा टेका। लोग मंदिर को मानते हैं इसलिए गांधी जी मंदिर का उपयोग करते थे। और फिर मैंने गांधी जी के बारे में बहुत पढ़ा था, जेल में था तब तो बहुत ही पढ़ा था, उसके बाद में भी गांधी जी को समझने की कोशिश की मैंने। तो शरद जोशी कहते हैं उसमें तथ्य है ऐसा मुझे लगा, क्योंकि लोग जिस ढंग से भगवान को मानते हैं उस ढंग से ना महा-, गाडगे महाराज मानते थे, ना स्वामी विवेकानंद मानते थे और ना महात्मा गांधी मानते थे। लेकिन ये तीनों लोग अपने आप को भगवान को मानने वाले कहते थे। इनका भगवान ही अलग था। जैसे मैंने स्वामी विवेकानंद जी के बारे में कहा, बार-बार कहते रहता हूं कि उनका एक वाक्य बड़ा प्रसिद्ध है कि भगवान उन्हीं की मदद करता है जो अपनी मदद करता है। यानी भगवान आपकी मदद भी नहीं करता और आपका नुकसान भी नहीं करता। आपका भला करने वाला, आप पर प्रसन्न होने वाला, आपका, आपकी मन्नत को पूरा करने वाला ऐसा भगवान नहीं होता है। ये स्वामी विवेकानंद जी बहुत ही कठोरता से लोगों के सामने रखते हैं। महात्मा गांधी भगवान को मानने वाले हैं, ऐसी उनकी प्रतिमा थी। उनके मुंह से कई बार भगवान ये शब्द निकलता था।
उनकी आतली आवाज, उनका अंदर का आवाज, ये भी उनको लगता था कि ये भगवान की देन है। इसके बावजूद महात्मा गांधी का भगवान बहुत अलग था। वो सर्वधर्म समभाव वाला था। उनकी भगवान की प्रार्थना जहां चलती थी वहां कोई मूर्त नहीं होती थी और सभी धर्म की प्रार्थनाएं उसमें होती थी। और गाडगे महाराज, गाडगे महाराज का भगवान तो बहुत ही अलग था। गाडगे महाराज का भगवान क्या था ये मुझे आपके सामने रखना चाहिए। हालांकि मैंने कई भाषणों में रखा है, लेकिन इस सवाल के जवाब में भी रखूंगा। संत परंपरा ने, ये जो पूरी वारकरी संप्रदाय की संत परंपरा है, लोगों की भगवान की कल्पनाएं सुधारने का काम किया। संत तुकाराम महाराज ने सवाल पूछा, नवसे कन्या पुत्र होती तर का करने लागे पति? मन्नत मांगने से अगर बच्चे होते हैं तो फिर पुत्र करने की क्या जरूरत है, सॉरी पति करने की क्या जरूरत है? पति के बिन पुत्र होने चाहिए, पुत्री होनी चाहिए। सेम सवाल अलग ढंग से एकनाथ महाराज ने पूछा। उन्होंने भी ये नवस वगैरह सब झूठा है ऐसा कहा, मन्नत झूठी है ऐसा कहा। गाडगे महाराज यही बात अलग ढंग से रखते थे। वो लोगों से जाहिर तरीके से सवाल पूछते थे, लेकिन जहां जहां लोग मंदिर में जाते थे, जहां जहां लोग यात्रा में जाते थे, वहां वहां वो लोगों की सेवा करने के लिए पहुंचते थे, वहां धर्मशाला बांधते थे। इस धर्मशाला में गरीब से गरीब आदमी के रुकने की व्यवस्था करते थे। वो भगवान को पूजने के लिए आया है, भगवान को मिलने के लिए आया है, उसका सम्मान रखते थे, उसको खाने की व्यवस्था करते थे, लोगों से एक एक पैसा जोड़कर अन्न छत्र खोलते थे। उन्होंने बड़ी बड़ी, जहां बड़े पैमाने पर लोग इकट्ठा होते हैं भगवान के दर्शन के लिए, पंढरपुर जैसी जगह है, ऐसी कई जगह अपनी धर्मशालाएं बनाई, लेकिन कभी कोई मंदिर नहीं बांधा, किसी मंदिर का निर्माण नहीं किया। जहां तक मेरी जानकारी है उनके बारे में, वो कभी मंदिर में दर्शन के लिए भी, भगवान के दर्शन के लिए भी नहीं जाते थे। और फिर अपने कीर्तन में सवाल उठाते थे। वो लोगों से जाहिर तरीके से पूछते थे, कौन रे तुम्हें देव मानता का नहीं? अब वराडी भाषा में वो बात करते थे। आप सबको समझना चाहिए, इसलिए मैं हिंदी भाषा में उनके स्टाइल में आपके सामने रखने की, वही बात आपके सामने रखने का प्रयास करूंगा।
क्यों रे, भगवान को मानते हो कि नहीं? लोग कहते थे हाँ जी हम मानते हैं। आपका भगवान कहाँ रहता है? लोग बोलते थे मंदिरों में रहता है। सवाल जवाब चलते थे उनके कीर्तन में। अरे मेरा भगवान मेरे मन में रहता है, तुम्हारा भगवान मंदिरों में रहता है। आपके मंदिरों में जो भगवान है वो धोती पहनता कि नहीं? लोग बोलते थे हाँ जी धोती पहनता है। कौन पहनाता है? लोग बोलते थे हम पहनाते हैं। क्यों भगवान को अपनी धोती खुद नहीं पहनने आती? लोग बोलते नहीं जी महाराज खुद को नहीं पहनने आती भगवान को। अरे जो भगवान खुद की धोती नहीं पहन सकता वो आपको क्या पहनाएगा रे? दूसरा सवाल, क्या भगवान को निवत दिखाते हो? हाँ जी, निवद यानी भगवान के सामने जो प्रसाद चढ़ाते हैं उसको कहते हैं। प्रसाद चढ़ाते हैं। प्रसाद चढ़ाने के बाद क्या करते हो? हाथ में काठी लेकर बैठते हैं। क्यों काठी लेकर बैठते हो? नहीं वो कुत्ता बिल्ली आएगी खा जाएगा इसलिए बैठते हैं। क्यों भगवान को खुद के प्रसाद पर का कुत्ता कुत्ता बिल्ली नहीं हाँकने आता? भगवान अपने प्रसाद पर का कुत्ता बिल्ली नहीं हाँक सकता? लोग बोलेंगे जी नहीं हाँक सकता। फिर गाडगे महाराज बोलेंगे जो भगवान खुद के प्रसाद पर की बिल्ली और कुत्ता नहीं हाँक सकता वो आपको आपके गंडांतर यानी आपके जीवन की आपत्तियां कैसे हाकेगा? अलग अलग ढंग से वो उदाहरण देंगे। अंधेरा है, मंदिर में आप गए हो, भगवान दिखता है क्या? लोग बोलेंगे अंधेरे में नहीं दिखता है। आपने दिया जलाया, फिर क्या होता है? दिया जलाने के बाद में भगवान दिखता है। अरे भाई आपके आंखों को भगवान नहीं दिखता है, दिया जलाने के बाद ही दिखता है, फिर दिया बड़ा कि भगवान बड़ा? ऐसे कई सवाल उठाने के बाद में आखिरी में वो कहते थे कि भाई मंदिर में भगवान नहीं होता है, भगवान इंसान के दिलों में होता है। दूसरे इंसान के दिलों में भगवान को देखो। भगवान की सेवा करना यानी मानवता की सेवा करना है, मानवता की सेवा करना यानी भगवान की सेवा करना है। अगर आपके पास रोटी है, सामने का आदमी भूखा है तो उसको रोटी दो। आपके पास कपड़ा है, सामने का आदमी नंगा है तो उसको कपड़ा दो। आपके पास पानी है, सामने का आदमी अगर उसको पानी की जरूरत है तो उसको पानी पिलाओ।
आप पढ़े लिखे हो, सामने का आदमी अनपढ़ है तो उसको पढ़ाई दो, शिक्षा दो, इसको भगवान मानना कहते हैं। ऐसा कर कर उन्होंने दस शपथ लोगों को लेने के लिए कहा कि जो हम लोगों के लिए करेंगे। ऐसा प्रबोधन वो गांव-गांव जाकर करते थे। और ये सब कीर्तन के बाद में देवकी नंदन गोपाला, देवकी नंदन गोपाला, देवकी नंदन यानी विष्णु का अवतार कृष्ण, देवकी नंदन गोपाला, देवकी नंदन गोपाला, ये भजन भी करते थे। लोग उनके साथ जुड़ते थे, उनके आर्गुमेंट समझकर अपने आप में बदलाव लाने की कोशिश करते थे। इतना बड़ा काम ये गाडगे महाराज ने किया है। गाडगे महाराज भगवान को मानते थे या नहीं मानते थे? इसका जवाब एक ही है, जो लोगों के मन में उनका भूत भविष्य संभालने वाला, उनका भला या बुरा करने वाला, उनके मन्नत पर प्रसन्न होने वाला या फिर अवकृपा करने वाला भगवान इस दुनिया में नहीं होता है। ये साफ शब्दों में लोगों को समझाते थे। और भगवान इंसान में ही होता है, ये लोगों को समझाने की कोशिश करते थे। आखिरी में उनका एक वाक्य रहता था, भाई भगवान तो इंसान के मन में होता है, मंदिरों में केवल पुजारी का पेट होता है। ये इतना बड़ा काम करने वाले ये संत गाडगे महाराज मूलतः अनपढ़ थे, एक भी क्लास पढ़ने के लिए जा नहीं पाए अपनी ज़िंदगी में, लेकिन विद्वानों से भी बड़ी अच्छी रैशनल बातें वो लोगों के सामने रखते थे, लोगों को समझाते थे, उनका अंधविश्वास दूर करने का काम करते थे। मुझे लगता है कि स्वामी विवेकानंद जी है, महात्मा गांधी है, या फिर गाडगे महाराज है, तुकड़ोजी महाराज है, इन सभी लोगों ने इंसान और भगवान की दूरी कम करने का बहुत महत्व का काम किया है, अंधविश्वास दूर करने का काम किया है, लोगों की भगवान की गलत कल्पना धारणा ठीक करने का काम किया है।
अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो उसे ज़रूर लाइक करें। लोगों में ये अवेयरनेस फैलाने में हमारी मदद करें। वीडियो को ज़रूर शेयर भी करें। तो हमारे YouTube channel Shyam Manav को विजिट करें। ऐसे सारे वीडियोस का आनंद लेने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। उसके लिए सब्सक्राइब बटन दबाएं। नए वीडियोस का नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन दबाएं।